हेलो दोस्तों, आपने कटहल की सब्जी तो कई बार बना के खाई होगी। आज हम आपको बताएंगे कि कटहल का कोफ्ता कैसे बनाया जाता है। यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हैं जो हमारा जो कोफ्ता है कटहल का कितना परफेक्ट बना है, कितना ज़्यादा अच्छा बना है और बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है। तो आप लोग ना वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए दोस्तों, इसे बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए ना आपको एक कटहल लेना होगा। यहाँ पे हमने ले लिया है। सबसे पहले कटहल के ऊपर का आपको छिलका हटा के इसको छोटे-छोटे पीसेस में काट के ले लेना होगा। कटहल को का-, काटते वक्त आप ध्यान रखें, हाथों में तेल जरूर लगाए, वरना इसमें दूध होता है ना लगता है। तो ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में काट के इसको धुल लें। चलिए अब इसको ना उबालना होगा। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में इसको डाल दिया है। अब इसमें ना पानी को आप, आपको डालना है। तो यहाँ पे हमने पानी डाल दिया है, मतलब इस ये इसमें पानी में डूब जाए इतना पानी आपको डालना है ताकि अच्छे से ना पक जाए। अब इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से मसाले को। यहाँ पे डाल देना है थोड़े से हल्दी का पाउडर ताकि कलर अच्छा आए। और इसमें डाल देना है थोड़ा से नमक। और दोस्तों थोड़ा सा ना इसमें मिर्ची का पाउडर डाल देना है। अब इसको ढक के छोड़ देना है पकने के लिए। आपको 10 मिनट तक पका लेना है अच्छे से। यहाँ पे हमने थोड़े से प्याज को काट के ले लिया है, अदरक और लहसुन को। इसको ना आ, मतलब तड़का देने के लिए सब्जी में आ, इसको काट लेंगे। यहाँ पे हमने मशीन लिया है ना, इसी में काट के रेडी कर लेते हैं। तब तक हमारा जो कटहल है उधर पक रहा है। इधर देखिए हमने तड़का रेडी कर लिया है। चलिए एक बार देख लेते हैं कटहल को। तो दोस्तों यहाँ पे जो कटहल है ना अभी अच्छे तरीके से नहीं पका है। एक टाइम ऐसा आएगा ना इसमें का जो सारा पानी है पक के सूख जाएगा। तो अभी छोड़ देते हैं फाइव मिनट के लिए और पकने के लिए। यहाँ देखिए हमारा जो कटहल है पक के तैयार है, एकदम अच्छे से पक चुका है। दोस्तों इसको एक ना अपने बर्तन में निकाल लेना है। इधर देखिए हम आपको तोड़ के दिखा रहे हैं, देखिए पक चुका है अच्छे से। तो इसे निकाल लेंगे बर्तन में और ना इसे अच्छे से मैश करना होता है। तो यहाँ पे हमने ब-, यहाँ पे हमने एक मैशर ले लिया है दोस्तों। इसे मैशर से मैश करेंगे। आप हाथ से भी ना इसे मैश कर सकते हैं, आ, मतलब मैशर से भी आप जो आपको जो अच्छा लगे ना उससे मैश कर लें। तो यहाँ पे हमने मैश कर लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे दोस्तों बेसन। यहाँ पे हमने बेसन ले लिया है, अभी हमने थोड़ा सा बचा लिया है। पहले इतना मिक्स कर लेते हैं। अगर कम लगे, गीला लगे तो इसमें जो ब-, मतलब बेसन बचा है ना उसको भी ऐड कर देना है। तो यहाँ पे हमको अभी थोड़ा सा गीला लग रहा है, जो हमारा बेसन बचा है इसको भी इसी में ऐड कर देते हैं। तो दोस्तों बढ़िया से बेसन को डाल के मिक्स कर लेना है और कुछ इसमें पानी वगैरह ये सब नहीं डालना है। यहाँ पे हमारा जो डो है बनके तैयार है, मतलब डो की तरह यह तैयार हो जाएगा। तो आपको ना ऐसे गोल गोल बना लेना है कोफ्ते को। इधर देखिए हमने बनाया एक और भी अपना बना के रेडी कर लेते हैं। तो आपको ऐसे ही कोफ्ते बना लेने हैं कटहल के।
तो इधर देखिए दोस्तों, हमने सभी कोफ्ते को बना के रेडी कर लिया है। यहाँ पे हमारा जो तेल है गर्म है। अब एक एक करके सभी कोफ्ते को डाल देते हैं ताकि अच्छे से फ्राई हो जाए। जब kopta नीचे की तरफ लाल हो जाए तो आपको इसे पलट देना है। <clears throat> तो यहाँ पे हमारा, सॉरी हमको थोड़े से खांसी आ गई। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा नीचे की तरफ लाल हो चुका है, इसको पलट देना है। आपको भी ना ऐसे कोफ्ते को उलट पलट के पकाना है। जब अच्छे से लाल हो जाए, ऊपर नीचे अच्छे से पक जाए, तभी कोफ्ते को निकालना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो kopta है बन के रेडी हो चुका है। इसे एक प्लेट में निकाल के रख लेते हैं। तो सभी को निकाल लेते हैं। आपको भी ऐसे ही तल लेना है कोफ्ते को। दोस्तों यहाँ पे हमने ना वापस फिर से कढ़ाई में तेल डाल दिया है सरसों का। सरसों के तेल में ही सब्जी को बनाए, बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। अब इसमें डाल देना है ये तेज़ पत्ता और थोड़े से हमने खड़े धनिए को डाल दिया है, साबुत धनिया जिसको बोलते हैं। अब इसमें डाल देना है थोड़ा सा जीरा। जीरा जब चटक जाए ना, फिर इसमें ऐड करना है अदरक, लहसुन, प्याज के तड़के को जो हमने पहले से ही काट के रखा था। तड़के को डालने के बाद आपको इसे हल्का ब्राउन होने तक दो मिनट तक भुनना है। जब हल्का से ये तड़का लाल हो जाए ना, फिर इसमें ऐड कर देना है मसाला। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो तड़का है लाल हो चुका है। चलिए मसाले को भी डाल देते हैं। तो अब इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर और फिर इसमें डाल देंगे सब्जी मसाला एक चम्मच और धनिया का पाउडर इसमें ऐड कर देते हैं दो चम्मच, बड़ा चम्मच। <clears throat> दोस्तों अब इसमें ना और किसी भी प्रकार के मसाले को डालने की ज़रूरत नहीं है और इस मतलब आप जितना तीखा खाते हैं उसके हिसाब से मिर्ची को भी ऐड कर दें। मसाले को, मसाले की हल्की सी भुनाई कर लेनी है और फिर इसमें ऐड कर देना है ना दोस्तों दही। यहाँ देखिए हमने दही दो चम्मच लिया है, इससे ज़्यादा ना ले। दही को डालने से जो ग्रेवी है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होती है, तो आप ना दही को ज़रूर ऐड करें। तो दही को हल्का भुनने के बाद इसमें थोड़ा से पानी को डालें ताकि जो मसाला सब है ना जले ना। तो यहाँ पे हमने हल्का से पानी डाल दिया है। इसको डालने के बाद हल्का से दो तीन मिनट तक पका लें सभी चीज़ों को। तो यहाँ पे हमारा पक के रेडी है। दोस्तों <coughs> आप लोग देख सकते हैं ना कि मतलब ये जो मसाला है पैन छोड़ने लगा है, कितने अच्छे से पक चुका है। अब इसमें ऐड करना होगा पानी। पानी को हम डाल देते हैं। पानी को बहुत ज़्यादा ना डालें, बहुत पतला ग्रेवी नहीं बनाएं। दोस्तों इसी के साथ इसमें स्वाद के अनुसार नमक को डालकर पकने के लिए ढक के छोड़ देते हैं। यहाँ पे देखिए हमारा जो कटहल का सब्जी है चलने लगा है। एक बार इसे खोल के चेक कर लेते हैं, बट अभी इसमें ना कोफ्ते को नहीं डालना है। अच्छे से जब पक जाए ग्रेवी तभी डालना है। तो इसे हमने एक बार और खोल लिया है दोस्तों। यहाँ पे जो ग्रेवी है ना पक चुकी है। आपको ना ग्रेवी को बहुत ज़्यादा थिक करने के बाद कोफ्ते को नहीं ऐड करना है। क्या होता है, जो kopta है कटहल का ना वो थोड़ा सी ग्रेवी को एब्जॉर्ब करता है, तो थोड़ा सी पतली ही ग्रेवी रखनी है।
बाद में ना ये जो कोफ्ता है ग्रेवी को एब्जॉर्ब कर लेता है तो थिक हो जाता है। तो यहाँ पे हमने अपने सभी कोफ्ते को डाल के छोड़ दिया है। छोड़, कोफ्ते को डालने के बाद दोस्तों ना आपको फाइव मिनट तक पकाना है। तो यहाँ पे हमारा पक चुका है जो कटहल का कोफ्ता है, सब्जी इसकी बन के तैयार है। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है दोस्तों। तो हम इसे ना अपने इंडक्शन पर से उतार लेते हैं। चलिए आपको फटाफट से ना सर्व करके दिखाते हैं, यहाँ पे देख ही सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे जो कटहल की सब्जी है बहुत ही टेस्टी बढ़िया बन के तैयार है, आप लोग देख ही सकते हैं। दोस्तों अगर आप सबको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलेंगे इसी तरह नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।